आज है हमारे पास Splendor Plus E20 model तो यहां पे इसके अंदर वाले पार्ट में जो है क्या क्या चेंजिस कर रखे हैं वो मैं आपको दिखाता हूँ तो यहां पे सबसे पहले आप देख सकते हो यह जो oxygen sensor है इसकी जो वायर है इसका coupler पहले यहां ही रहता था बाहर की और लेकिन अभी जो है इसका coupler यह अंदर की साइड आप देख सकते हो तो यह जो coupler है यह आप देख सकते हो अभी थोड़ा अंदर की साइड लगा रखा है जो की थोड़ा सेफ अभी लगता है पहले बाहर ही होता था तो वो थोड़ा सा जो है अंसेफ लगता था तो सबसे पहल तो मेरे को यह देखने को मिला और नेक्स जो चेंजिज आपको पता ही होगा कि यह साइड स्टेंड कट ओफ का जो इसमें फंक्शन है वह आता है यह मैं आपको दिखाता हूं है आप देख सकते हो अभी साइर स्टेंड पाले लेकिन निव्ट्रल है तो भाइक हमारी स्टांट हो सकती है लेकिन अगर यह बाईक जो मैं इसको गेर में डालता हूं तो आप देख सकते हो अभी यह जो गेर में है बाइक और अभी यहां पर यह स्टार्ट नहीं होगी गेर में डाला लेकिन साइट स्टेंड उपर है जैसे नीचे होगा तो बाइक बंद हो जाती है तो इस ऐसा जो हो है क्यूंकि इसका जो सेंसर है आप देखो कि यह जो साइट स्टेंड सेंसर इसमें चेंजी कर रखा है तो अप देख सceptions के साइट स्टेंड में चेंज कर रखा है इस सेंसर में इसमें पहले बाइर आती थी अभी इसमें तीन वायर है इसमें ब्लैक वायर एक्स्टा है तक यह एक तीन वायर शे जो अपर करने पर उपर क्लोसर को जाएगा तो इस तरह कपलर आहिए लोके का गपलर को तो आपका बायक का जो फ्यूल Пमें फ्यूल मोटर रह सकते हैं इसके साथ ही जो यह जसका ओबिडी वो भी यहां पर दे रखा है यहां पर एक चोटी से पती है बस उसको जो है उसी के साथ ही इसको जो है ऐसे करके दे रखा है यह बस ऐसे ही है इसको कोल के आप जो है बाइको स्कैन वगरा कर सकते हो जो कपलर है इसका वो भी चेंज कर रखा है तो जो पहले वाला कपलर आता बस और कुछ नहीं इसा उपन अभी बागी चार्जर वगरा तो पहली आता था तो यहां पर फलैपैंस को इसको चेन्ग कर देहां थो पहले लेकिन यह पूरा ढ़के रखता आपकी को ऐना alreadywood पूरल्ड को तो यह अच्छी बात है